नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज पीआर और मैं हूं प्रीति। मोतिहारी के बारा परसौनी पंचायत के किसान हरेंद्र प्रसाद यादव गौ पालन करते हैं और अब हर महीने सालाना 60 से लेकर के एक लाख रुपए तक कमा रहे हैं। पहले वो भी आम किसान की तरह खेती बाड़ी किया करते थे, लेकिन साल 2002 में उन्होंने गौ पालन और भैंस पालन करने की शुरुआत की। शुरुआत के महीने काफी संघर्ष भरे बीते, लेकिन धीरे धीरे उनका व्यवसाय आगे बढ़ता गया और अब वो हर महीने सालाना एक लाख रुपए से ज्यादा कमा रहे हैं। खेती के साथ साथ वो गाय पालन और भैंस पालन का भी काम किया करते हैं। शुरुआत में हरेंद्र किशोर के पास मात्र दो देहाती गाय थी। धीरे धीरे जर्सी हाइब्रिड गाय रखनी शुरू की। जब आमदनी बढ़ती गई तो गाय की भी संख्या बढ़ने लगी, लेकिन शुरू के दिन में उतना दूध का खपत करने में दिक्कत होती थी। एकमात्र सुधा डेयरी को दूध देते थे, वो भी समय पर पेमेंट नहीं करता था। जब मदर डेयरी आई तो आमदनी में सुधार हुआ, जिसके बाद आज के दिन में उनके पास 20 गाय हैं और भैंस है, जो कि प्रतिदिन 160 से 170 लीटर दूध दिया करती है। इन दूध को मदर डेयरी की गाड़ी दरवाजे से ले जाती है। इसके अलावा वो गांव के लोगों को भी इसे देते हैं। इतना ही नहीं, दही, पनीर और घी बनाकर सप्लाई भी करते हैं। इसके अलावा चार लोगों को रोजगार भी दे रहे हैं, जिन्हें प्रति महीने आठ से दस हजार रुपए महीने देते हैं। हरेंद्र किशोर यादव बताते हैं कि सरकार का अगर मदद मिल गया तो इसमें और भी वृद्धि की जाएगी और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वो रोजगार दे सकते हैं। उन्होंने बताया कि सुबह शाम मिलकर 160 से 170 लीटर प्रतिदिन दूध होता है। इसमें उतार चढ़ाव होता रहता है। चार मजदूरों के साथ खुद भी उसमें लगे रहते हैं। मदर डेयरी को जो दूध देते हैं उसमें गाय का 50 और भैंस का दूध का 60 रुपए प्रति लीटर के हिसाब से वो उठाते हैं, जबकि गांव में गाय का दूध 40 और भैंस का 50 रुपए बिकता है। अपना दही जमाकर 70 रुपए किलो, घी महीने में 15 से 20 किलो निकलता है जो 1000 रुपए किलो, पनीर 400 रुपए किलो ऑर्डर देते हैं।
समय समय पर घटते बढ़ते रहता है। अभी दोनों शाम में डेढ़ क्विंटल पौने दो क्विंटल हो जाता है। एक सौ साठ पैंसठ के जी। आपका खर्चा उर्चा काट करके पचास साठ हज़ार रुपया आ जाता है।
कितना स्टाफ रखे हैं?
चार।
अब उनका ये बिजनेस इतनी तरक्की पर है कि वो अपने साथ चार और लोगों को रोजगार दे रहे हैं और इतना भी कह रहे हैं कि अगर सरकार की मदद मिल जाएगी तो वो अपने व्यवसाय को आगे बढ़ाएंगे और कई सारे लोगों को उनसे रोजगार मिलेगा। वो अपने इलाके में इस चीज़ को लेकर के काफ़ी फेमस भी हो चुके हैं। पहले यहाँ खेती करते थे और अब गाय और भैंस पालकर उसका दूध बेचकर, पनीर बेचकर, घी बेचकर काफ़ी ज़्यादा मुनाफा कमा रहे हैं। आज के संघर्ष सफलता भरी कहानी में इतना ही। आप बने रही न्यूज़ पीआर के साथ। धन्यवाद।